नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप लोग थंबनेल देख के समझ ही चुके होंगे कि आज की ये वीडियो किस संबंध में होने वाली है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको पोषण ट्रैकर ऐप में THR के फॉर्म से संबंधित सारी जानकारियाँ देने वाला हूँ। जैसे कि बहुत सारी आंगनबाड़ी बहनों का लगातार कमेंट आ रहे हैं कि हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप में जो THR का फॉर्म है उसको हम लोग नहीं भर पा रहे हैं, इसके बारे में कोई सही से जानकारी बताइए जिसके हमें समझ में आए कि इस महीने का जो THR का फॉर्म है वो हम लोग कैसे भरेंगे। तो इसी के संबंध में हम आपको ये सारी जानकारियाँ देने वाले हैं। और आप सभी को मैं बताते चलूँ कि और भी आंगनबाड़ी बहनों का कमेंट आया था कि क्या हम लोग पिछले वाले वर्जन में जाके जो इस महीने का THR का फॉर्म है उसको हम लोग भर पाएंगे या नहीं भर पाएंगे, इसके बारे में भी जानकारी दीजिएगा। जैसे कि ये जो अपडेट है वो 12.4 का अपडेट है और इससे पिछले वाले अपडेट में भी चल के हम आपको दिखाएंगे कि उसको इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे हम लोग जो THR का फॉर्म है उसको कैसे भर पाएंगे, भर पाएंगे या नहीं भर पाएंगे, इसके बारे में भी आपको पूरी डिटेल्स बताएंगे। हम यहाँ पे सभी तरीकों को अपनाने के बाद इस वीडियो को बना रहे हैं जिससे कि आप तक ये सही जानकारी पहुँच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जैसे कि हम यहाँ पे सबसे पहले एक गर्भवती महिला की कैटेगरी को ओपन करते हैं और जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि पोषण ट्रैकर ऐप में बिना आधार वेरीफाई किए किसी भी लाभार्थी को हम लोग THR नहीं दे पाएंगे। इसके बारे में आप सभी को जानकारी मिली गई होगी। और जैसे कि हम लोग आधार वेरीफाई करने भी जा रहे हैं तो उस समय क्या हो रहा है कि कुछ परेशानी आप लोग को देखने को मिल रही है। जैसे कि आधार वेरीफाई कर चुके हैं लेकिन इन प्रोग्रेस अभी भी दिखा रहा है, कई दिन हो चुके हैं लेकिन यहाँ पे जो वेरीफाई का ऑप्शन आना चाहिए वो नहीं आ रहा है और नहीं यहाँ पे अनवेरीफाइड हो रहा है, जिससे कि हमें ये पता लग सके कि हम आधार के साथ जो नाम मैच किए हैं वो सही से मैच हुआ है या नहीं। तो ये भी प्रॉब्लम आप सभी को हो रही है। कहीं ना कहीं जो पोषण ट्रैकर ऐप की सिस्टम है इसमें ही प्रॉब्लम है, जिसके कारण आप सभी को इस प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। और जैसे कि यहाँ पे आधार वेरीफाई हो जाने के बाद इस प्रकार का जो सिंबल है वो आपको देखने को मिलेगा, तो समझिए कि आपका जो आधार है वो वेरीफाई हो चुका है। जैसे कि आधार जिनका वेरीफाई हो चुका है उस पर हम लोग क्लिक करके जो THR का फॉर्म भरते हैं तो यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप पे क्लिक करके यहाँ पे THR का फॉर्म जब हम लोग भर रहे हैं तो यहाँ पे कुछ देखने को मिल रहा है। जैसे कि सबमिट जैसे ही करते हैं तो यहाँ पे बता रहा है कि THR के लिए अनुज्ञात दिनों की संख्या के बराबर या उससे कम होना चाहिए। यानी कि अगर आप लोग जिनका आधार वेरीफाई हो चुका है उनको आप लोग 25 दिनों के लिए THR देते हैं तो 25 दिनों से कम के दिन में आप लोग ये फिर से THR करेंगे तो इस प्रकार का मैसेज आपको देखने को मिलेगा। यानी कि 25 दिन पूरे होने के बाद ही आप यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप में जो THR का फॉर्म है उसको इस प्रकार से भर पाएंगे। तो इस प्रकार की जो इनको समस्या हो रही है तो ये समझिए कि 25 दिनों का जब समय पूरा हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आप लोग इसको भरेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। और जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जो बच्चों की कैटेगरी है, यहाँ पे बच्चों की कैटेगरी में भी आधार वेरीफाई करने का ऑप्शन मांगा जा रहा है, लेकिन यहाँ पे जो बच्चे हैं, छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनका आधार तो बना नहीं होगा, इसके कारण जो बच्चे हैं उनका यहाँ पे THR नहीं हो पा रहा है। तो चलिए अब हम यहाँ पे आपको जो पिछला वाला वर्जन है उसको यहाँ पे इंस्टॉल करके आपको दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये 12.4 का वर्जन है जिसमें ये लोगो आप लोग को देखने को मिल रहा है। चलिए हम आपको यहाँ पे इससे पीछे वाला वर्जन इंस्टॉल करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने तीन चार जो पोषण ट्रैकर ऐप का ओल्ड वर्जन है उसको यहाँ पे हमने डाउनलोड करके रखा है और यहाँ पे सभी तरीके अपनाने के बाद ही आपको इसके बारे में बता रहे हैं कि क्या ओल्ड वर्जन को इंस्टॉल करके हम लोग THR का फॉर्म भर पाएंगे या नहीं, इसका क्या रिजल्ट आ रहा है हम आपको यहाँ पे आगे बताने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे हम इस 12.0 का जो पुराना वर्जन है उसको यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए पहले हमको न्यू अपडेट वाला वर्जन हम लोग इंस्टॉल किए हैं उसको पहले अनइंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो न्यू वर्जन है 12.4 का, इसको हम सबसे पहले अनइंस्टॉल करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं 12.4 का वर्जन अनइंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पे हम आएंगे और सिंपली ये जो 12.0 का जो वर्जन है सिंपली हमको यहाँ पे इंस्टॉल वाले पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ये इंस्टॉल का ऑप्शन मांग रहा है तो हम सिंपली इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे ये इंस्टॉल हो चुका है, इसको हम यहीं से ओपन कर सकते हैं या फिर इसको हम लोग बैक जाके भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे ये ऑप्शन आ गया है लैंग्वेज सेलेक्ट करने का। यहाँ पे आप किसी भी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे कि ये जो वर्जन है वो 12.0 का वर्जन यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे हम सिंपली मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे हमने मोबाइल नंबर और एम पिन डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सिंपली लॉगिन हो चुका है। और जो 12.4 में यहाँ पे लोगो दिखा रहा था स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा का, वो यहाँ पे लोगो नहीं दिखा रहा है, तो इसका मतलब है ये ओल्ड वर्जन है। अब यहाँ पे हम बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद किसी एक लाभार्थी को हम लोग THR का जो फॉर्म है उसको भरेंगे। किसी भी एक फॉर्म को हम लोग ओपन करेंगे, जैसे कि उसके लिए यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद add growth and nutrition details पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद पोषक हस्तक्षेप वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे टेक होम राशन का जो ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, जो बॉक्स है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको दिनों की संख्या लिख देनी है। फिर यहाँ पे किसी एक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन है, इस पर हमको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख रहा है please update app to new version to continue your work. कह रहा है कि आपको यहाँ से ये फॉर्म को नहीं भर पाएंगे, आपको यहाँ से जो नया वाला वर्जन है उसको आपको अपडेट करना होगा, तभी आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। और जैसे कि आप सभी को मालूम ही होगा कि जो नया वाला अपडेट आया है 12.4 का, जिसमें कि आप लोग को क्या-क्या परेशानी हो रही है आप लोग देख ही पा रहे होंगे कि वहाँ पे फॉर्म जो है सबमिट नहीं हो पा रहा है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि ओल्ड वर्जन में भी जाके हम लोग THR का फॉर्म जो है नहीं भर पाएंगे। तो जैसे कि देख सकते हैं हम फिर से poshan tracker App को अपडेट कर चुके हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो सिस्टम की जो कमी है उसके कारण ही आप लोगों को poshan tracker App में इन तमाम तरह की परेशानियों से जूझना पड़ रहा है। अभी भी आप लोगों के पास तेरह दिनों का या बारह दिनों का लगभग समय है, तो इस अंतराल में कोई नया अपडेट आता है जिससे कि आप लोगों को इस THR फॉर्म को भरने में कोई समस्या न आए, इसके बारे में कोई नया अपडेट आता है तो हम आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। उम्मीद है आप सभी को आज की इस वीडियो से पूरी जानकारी मिल गई होगी। THR का जो फॉर्म है वो आप लोग किसी भी तरीके से नहीं भर पाएंगे। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।